2019 एशियन रोइंग चैंपियन्चिप मेडलिस्ट्स एजिया एंड ओशियनिया उलम्पिक कॉंटिनेंटल क्वालिफायर्स और टोक्यो उलम्पिक्स में रोइंग में भाग लेने वाली पहली जोड़ी विश्व में कोई देश सिर्फ आर्थिक और सामरिक सक्ति से ही बड़ा बनता है सा नहीं है इसके कई और भी पहलू है आज स्पॉर्ट्स एक ऐसा क्षेत्र बन गया है जो आज की दुनिया में देश की छवी का भी देश की शक्ति का भी परिचे कराता है प्रधान मंत्री जी के इसी कथन को साकार करने के इरादे से पहली बार टोक्यो उलम्पिक्स जा रहे हैं इंडियन रोइंग टीम के दो नौजवान खिलाड़ी अर्विंद सेंग और अर्जुन लाल जांग इंजिन आर्मी में आने के बाद अर्विंद और अर्जुन ने रोइंग जैसे यूनीक स्पोर्ट में दिल्चस्पी लेना शुरू किया उस वक्त उन्हें जरा भी अंदाजा नहीं था कि एक दिन ये टीम 2000 मीटर का इंटरनाशनल कोर्स सिर्फ 6 मिनट और 36.92 सेकंड में पार करके देश को उलम्पिक्स तक पहुँचा देगी अभी हमने दोनों ने अच्छी महनत करके हमने क्वालिफाई किया यहां महनत करके अपना पोईस्टन अच्छी लेके आएंगे और अच्छा रिजल्ट देंगे भारत को भारत सरकार का हमारे को पूरा सपोर्ट है और जिस चीज की विजरूत पड़ती है तो वे टाइम से पहले आ जाती है इस कारण अपनी परफोर्मेंस हम पर करार रख पा रहे हैं भारत सरकार के सहयोग और प्रोच्साहन से रोइंग में देश को असाधारन काम्याबी दिलाने वाले अरजुन और अरविंध हैं 130 करोड भारतियों की ओलम्पिक्स की आशा झाले प्रोच्साहन से रहे हैं